से। इस रेमेडी का इस्तेमाल करके आप खुलकर अपने हाथ ऊपर उठा सकते हो। अब आप बेधड़क अपने स्लीवलेस कपड़े पहन सकते हो और अब नहीं आएगी आपके अंडर आर्म से पसीने की बदबू। चाहे लेडीज़ की अंडर आर्म्स काली हो या जेंट्स की, दोनों ही गंदी लगती हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आधा चम्मच के करीब चावल का आटा। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर एक चम्मच भी चावल का आटा ले सकते हो। आप अपने हिसाब से इसकी क्वांटिटी को कम और ज़्यादा कर सकते हो। चावल का आटा एक स्क्रब की तरह काम करेगा, ये डेड स्किन को रिमूव कर देगा, ये skin whitening के लिए बहुत अच्छा होता है। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूंगी चार से पाँच बूंदे नारियल के तेल की। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच के करीब कॉफ़ी पाउडर। जैसा कि सभी जानते हैं कि कॉफ़ी भी हमारे स्किन के ऊपर इंस्टेंट ग्लो लेकर आती है। अपने इसी गुण की वजह से ना ये आपके जहाँ पर डार्क पैचेस हैं वो रिमूव करेगी, आपकी स्किन को बहुत ही खूबसूरत बना देगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चौथाई चम्मच के करीब मीठा सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा, जिसको आप घर में इस्तेमाल करते हो, आपने वो वाला सोडा लेना है खाने वाला। ठीक है जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस, आधा नींबू का रस हम इसमें निचोड़ देंगे। देखिए जैसे हमने नींबू का रस इसमें ऐड किया है ये रिएक्ट करने लग गया है। देखिए कितना ज़्यादा ये फ्लफी हो गया है। अब हमने इसको अच्छे तरीके से फेंट लेना है। अब हमने इसी नींबू का इस्तेमाल करके जहाँ पर आपके कालापन है आपने इसको वहाँ रब करना है। आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल अपनी बॉडी के ऊपर तो करना है, लेकिन अपने फेस के ऊपर इसका इस्तेमाल आपने बिल्कुल नहीं करना। जहाँ कटा फटा है आपने इसका इस्तेमाल वहाँ नहीं करना, नहीं तो बहुत जलन होगी, बहुत ज़्यादा जलन करेगा, क्योंकि इसमें हम नींबू के रस का इस्तेमाल कर रहे हैं। नींबू के रस में सिट्रिक एसिड होता है, तो बहुत ज़्यादा दर्द होगा। ठीक है जी, दो मिनट देखिए ऐसे रब कर लेना है। जहाँ जहाँ आपके कालापन है आप वहाँ वहाँ इसको रब करो। ठीक है जी, उसके बाद अगर आप चाहो तो इसको पाँच से सात मिनट ऐसे ही छोड़ दो या मेरी तरह साथ के साथ साफ़ कर सकते हो, जैसे आपकी चॉइस। अगर आप इसको थोड़ी देर छोड़ोगे तो आपको इसके रिजल्ट ज़्यादा अच्छे मिलेंगे।